कि यूट्यूब चैनल पर आप लोग का स्वागत है आज हम क्लास दसम में क्वालिटेक एक्वेशन का आखरी चेप्टर एक्ससाइज 4.4 जो की लिट्रेजर सम्मधित प्रस्ण है उस पर हमने एक पार्ट उसका बना दिया था चारदस्वनब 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 आज हम दो कुशन नमबर 8 से आते हैं तो शेप्टर है एक्ससाइज 4.4 कुशन नमबर 8 तेखे 8 है जो प्रस्ण है इस टाइब का प्रस्ण आपको लॉंग में पूस्ता भी है प्रस्ण कह क्या रहा है दो अंकों की संख्या ज़रा दो अंकों की संख्या पर हम थोड़ा से एक बार विचार भी मर्स कर लें ठीक है जैसरे यह दो अंकों की संख्या और यह 62 भी दो अंकों की संख्या दोनों में क्या है यह 26 में दि आंकों को हम परस पर बदल दिये तो मेरा वार्शठ बन गया लिखते कैसे हैं इकाई दहाईं, इकाईं कि धर से होता है राइट से यह हो गया इकाई, यह हो गया दहाई, इसका इकाई छे, इसका इकाई दो, लेकिन इसका इकाई दो, इसका इकाई छे, तो अंकों को यदि आप परस पर चेंज करने से जो नहीं संख्या बन जाती है, तो वो कौन संख्या को चेंज करते हैं, समझना यह फैक्ट होगा, तो व गया इकाई और यह हो गया दहाई तो बनता है संख्या दस गूना दहाई अंक क्या बनता है दस गूना दहाई अंक पलस क्या आप याद रखिएगा क्या दस गुना दहाईं अंक पलस एकाईं अंक ठीक है तो आपको प्रस्न में दे दो अंकों की संख्याँ आएगा तो पहले समझना पढ़ेगा कि दो अंकों से बनने वाली संख्याँ का फॉर्मुला क्या होता है? दस गुना दहाई यंग पलस एकाई यंग चरिए यह हम क्यों बताएं प्रस्न पढ़ा जाए तो प्रस्न कह रहा है कि दो अंकों की एक संख्या है दो अंकों की एक संख्या इस प्रकार है तो जब आपको दो अंक कह दिया है तो आपको एक एकाई और एक दहाई यंग मानना पड़ेगा, ठीक है? मानना ही पड़ेगा, है ना? तो हम लोग क्या कर देते हैं? माना, इकाई अंक बराबर X, दहाई अंक बराबर Y, इकाई अंक बराबर X और दहाई अंक हमने क्या मान लिया? बाई मान लिया, तो संख्या क्या हो जाएगा, संख्या का फॉर्मूला क्या बताये थे, दस गुना, दहाई अंक, अपलस क्या, इकाई अंक, ठीक है, तो that is called, हमारा जो संख्या होगा, वो क्या होगा, दहाई अंक कितना है, बाई न, तो टेन बाई, अपलस क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा अब आगे बढ़े हैं कह रहा है कि दो अंकों की संख्या इस प्रकार है ये दो अंकों की संख्या हो गया कि इसके अंकों का गुननफर 14 है आए एक्स इंटू बाई बराबर दे दिया है 14 एक्स इंटू बाई बराबर 14 तो यदि हमेहां से आपका बाई निकालने तो बाई बराबर क्या होगा तो बाई बराबर हो जाएगा 14 बटा एक्स इक्वेसर नंबर 1 मान दे है हो गया अब आगे बढ़िए नाव अब कह क्या रहा है प्रस्ण में तो कह रहा है आगे कि यदि संख्या में 45 जोड दें तो संख्या क्या है तो संख्या है 10 बाई पलस एक्स में 45 जोड दें 45 जोड़ दें, तो संख्या के अंग पलट जाते हैं, तो पलट जाएगा तो क्या होगा, देखिए हाथ पर हम थुरा सा लिख है नहीं थे, यहां लिख देते हैं, पलटने पर बनी संख्या, तो पलट दीजिएगा, तो हम बताये थे कि पलटने तो क्या करते हैं, इकाई के ज जाएगा पलटने पर नई बनी संख्या क्या हो जाएगा दस एक्स पलस बाई पहले क्या था टेन बाई पलस एक्स तो कह रहा है कि यदि संख्या में 45 को जोड देंगे तो पलटने पर तो वह संख्या पलटने पर बड़ी संख्या के ब्रावर होता है पलटने पर संख्या क्य 10x गया, तो कितना बचे गया? 9y बचे गया, ठीक है? Sorry, 9x बचे गया, है ना? या ऐसा किजिए, कि इधर दे आए, x को इधर दे आए, 10 में से एक गया, 9x, और इधर आए गया तो 9y, अब बराबर क्या बचे गया? 25, दोनों में क्या common है? दोनों में common है 9, तो क्या बचे गया? x माइनस y, तो 9, 1, 9, 9, 9, 45, ठीक है? तो यह माइन, यह देखिए यहां से, यहां पर, y निकला हुआ है ना? तो क्या करेंगे हम लोग? बताइए आप लोग, क्या करेंगे? माइनस y इधर आकर, पलस इधर आकर, माइनस, तो y बराबर क्या गया? x माइनस 5, इक्वेशन नमबर 2, ठीक है? अब देखिए, यहां पर एक रिलेशन निकला हुआ है, तो हम लोग आते हैं क्या? फ्रॉम, इक्वेशन नमबर 2 में, इक्वेशन 2 क्या है? तो y बराबर है, x माइनस 5, और अब ही, इक्वेशन नमबर 1 के अमशार देखिएगा, तो by कमान कितना दिया हुआ है? 14 अपॉन x, बराबर x माइनस 5, ठीक है? यह भाग आधर जाकर क्या हो जाएगा? गुना, तो 14 बराबर हो जाएगा, x इन्तू x माइनस 5 हो जाएगा, अब चलिए इसको गुना कर दिजिए, तो x गुना x क्या हो जाएगा? x स्कॉर, x गुना 5 क्या हो जाएगा? 5 x, पहला सुधर जाकर के, माइनस, तो x स्कॉर, माइनस 5, माइनस 14, बराबर क्या आगया? 0 आगया, अब 14 में लाना है 5, तो कैसे आएगा? 7 दूनी, चाओदर, ठीक है? तो हो जाएगा, x स्कॉर, दिख रहा है ना, x स्कॉर, देखिए, माइनस 5 लाना है, तो माइनस 7 होगा ना, माइनस 7 x, पलस 2 x, माइनस 14, बराबर 0, ठीक है? अब आप इस दोनों में common लेजे फिर, इस दोनों में, है ना, देखिए, हम यहां कर रहे हैं, जगा की यह समस्या है, क्या हो जाएगा common? तो x इंटू, x माइनस 7, फिर इसमें क्या common हो जाएगा? पलस 2 common हो जाएगा, x माइनस 7, बराबर कितना होगा? 0, फिर क्या common है? तो common है x माइनस 7, तो बचेगा क्या? x पलस 2 बराबर 0, ठीक है? इसके बाद, एक बार इसके बराबर 0 पूट कीजिए, तो x बराबर 7, एक बार इसके बराबर 0 पूट कीजिए, तो x बराबर माइनस 2, एक्स बराबर माइनस दू हम लोग नहीं लेंगे, क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि संख्या आपका यहाँ पर नेगेटिव नहीं लेना है, ठीक है, तो मान कौन सा लेंगे एक्स बराबर, साथ, एक्स बराबर साथ लेंगे, तो बाई का मान क्या होगा, देखिए, तो एक्स ब पूछ क्या रहा है संख्यां पूछ रहा है इसलिए संख्यां वराबर हो जाए संख्यां पूछ रहा है ना संख्यां क्या था यहां देखिए संख्यां क्या था संख्यां था टेन वाई पलस एक्स तो य कमान रखिए दो तो दस गुना दू पलस साथ कितना दस दूनी बीस औ लिजे फिर से समझाते हैं चुकि लाउंग पड़स्न है है नहीं है देखे एक बार फिर से जब दो अंकों की संख्या सम्मंधित प्रस्न हो तो आप क्या करें पहले इकाई अंक एक दहाई अंक मानेजे ठीक है और दो अंकों की संख्या का फॉर्मूला होता है दस गुना दहाई अंक पलस एकाई एक तो दस गुना बाई पलस एक्स पलटने पर बनी संख्या क्या हो जाएगा तो पलटने पर एकाई के जगा दहाई वाला जगा दहाई के जगा एकाई जैसे 26 का पलटने पर क्या बनता बार सट तो कब तो एकाई वा आगा अब बोला है कि अब यदि संख्या में 45 को जोड़ दें तो पलट जाता है पलट जाता है मुझे 10X प्रस बाई यहां से क्वेशन निकालें बाकी तो 16 की X बाई का मान निकालें एक मान निकालें एक मान निकेटिव लेना है नहीं तो संख्या हो जाएगा 10Y प्लस X 10 प्रस्म का भी वीडियो बनाते हैं तो काफी लंबा समिझाएगा ठीक है और आपको एक एक प्रस्म हम इसमें सुल्म कर दे जाएगे यदि सेम टाइप आएगा तो छोड़ देंगे ठीक ना प्रस्म संख्या आप तो मेरा हो गया 9 क्या कह रहा है देखिए 9 कह रहा है कि प् प्रग बड़ी संख्या का चार गुणा है एक बड़ी संख्या है एक छोटी संख्या है ठीक है चलिए तो माना बड़ी संख्या बराबर एकस छोटी संख्यां बराबर बाई प्राकिर्ट संख्यां है अब आजाए according to क्यूशन क्यूशन को अच्छा पढ़ना है का रहा है कि प्राकिर्ट संख्यां के बर्गों का अंतर बर्गों का अंतर तो X का बर्ग क्या होगा X स्क्वार बाई का बर्ग क्या होगा दोनों कांतर कितना दिया है 45 अब दूसरा चीज़ कह रहा है कि छोटी संख्या का जो बर्ग है चोटी संख्या काँ है बाई स्क्वार तो बाई स्क्वार छोटी संख्या का जो बर्ग है वो बड़ी संख्या की चार गुनी है तो बड़ी संख्यां काउन है X, X का कितना गुणा है, 4 गुणा है छोटी संख्यां का बरग, बड़ी संख्यां की 4 गुणी है तो अब हम इस Y square का मान हम, इसका Y square बढ़ावर 4 X का मान हम लोग फर्स्ट में रख दें यह तो रख देते हैं तो क्या हो जाएगा देखो दम सिंपल बन गया और क्या एक्स स्क्वार इसके जगा रखे मान तो चार एक्स बराबर 45 परला सिधर आकर क्या हो जाएगा माइनस अब देखिए 45 में लाना है कितना चार तो नौप पचे 45 बन गया तो एक्स स्क्वार पालस 9 एक्स माइनस 5 एक्स माइनस 45 बराबर 0 दोनों में क्या कमन है एक्स पलस 9 फिर दोनों में क्या कमन है माइनस 5 तो एक्स पलस 9 बराबर 0 फिर क्या कमन है तो एक्स पलस 9 इधर बज जाएगा एक्स माइनस 5 बराबर 0 तो एक बार इसके बराबर 0 और प्राकिर संख्या बोला है ठीक है ये मान संभव है एक्स ब्राबर पांच तो एक्स ब्राबर पांच तो बाई ब्राबर क्या होगा देख लो कहीं भी रख दो मान एक्स बराबर पांच का मान हम लोग रख लेते हैं कहीं भी रखे फस्ट में ही रख दीजिए ठीक है, तो क्या हो जाएगा एक्स बराबर पांच रखे तो पापाचे पाचीस माइनस बाई स्क्वाइर बराबर फोटी फाइब चलिए सॉरी, इसमें देखिये मान नहीं निकलेगा, क्या हो? क्योंकि इदहर ले आएगा पाचीस में से 45 आएगा मैनस बैस जो कि संभव नहीं है, ठीक है? तो हम इसमें सकेंड में रखते हैं ये मान सकेंड है, ठीक है? तो रखिये, तो क्या हो जाएगा एक्स कमान पाँच तो बाई एस्क्वाइर ब्रावर चार पच्छे 20 ठीक है यहां कुश्चन कहा है और देखे एक मिस्टेक हुआ है मैं लाना है माइनस चार आवा गया है प्लस चार है न यहां एक्स स्क्वाइर माइनस नाइन एक्स प्लस फाइप एक्स होगा एक्स इंटू एक्स माइनस नाइन होगा प्लस फाइप इंटू एक्स माइनस नाइन होगा मिस्टेक वां से एक्स माइनस नाइन एक्स प्लस फाइप ठीक है एक्स प्रावर 9 एक्स प्रावर माइनस पांच यह मान नहीं होगा यह मान होगा यह मान संभव नहीं है अब देख ॉआ स्कोर ब्राबर चार गुना नौ तो बाई स्कोर ब्राबर ॉच्युष थिस्ट थ वाई ब्राबर अंडरूट draws थिस अंडरूट थीष मतलब भोलास माइनस चुशए थीः तो संख्यां क्या हो जाएगा तो संख्यां हो जाएगा एक्स कितना आया था नाव ना संख्यां हो जाएगा नाव और छे हो जाएगा ठीक है नेक्ष्ट कॉस्टन हम लोग देख लेते हैं इसको स्कुन सब्सक्राइब लिजेगा दो ही क्ष्टन है पंद्रा मिट-वीस मिट समय हो जाता है कि कुश्टन नंबर 10 आप अपने से बनाइगा मैं बता दिया है नतर पंच उनकी बिद करमों का अंदर दिया एक बटा दस ही पहले चीश्य बता दिये थे एक संख्यां होगा तो अगला एक बटा अगला कोश्चन कारा किसी संख्याँ और उसके बितकरम कायुक दस है, देखिए 11 नंबर, माना संख्याँ अचलिए बराबर एक्स, एकारर्डिंग टो क्यूश्चन क्या बोला कोई संख्या, तो कोई संख्या एक्स अंतर, अंतर मने घटाव, किसका अंतर उसके बीद करम, तो X का बीद करम कितना होगा, 1 बटा X, बरावर कितना दिया है, योग दिया है, योग दिया है, को दिकत नहीं, 10 बटा 3, अब आप लोग अपने इस बना लिजेगा इसको, क्या करेगा, X LCM ले लिजेगा, तो X स्कॉार पलस 1 बरावर 10 बटा 3, क्रॉस माल्टिपिकेशन कर दिजे, तो 3 X स्कॉार पलस 3 बरावर 10 X, पलस इधरा करके, माइनस, अब आप लोग इहां से X का माननी का लिजेगा, संख्या हो जाएगा, हो जाएगा ना, क्वाडिटी की क्या कर रहा है, माननी हम संख्या को एक्स, अब बोटा है, संख्या और उसका बीद करम कितना हो जाएगा, 1 upon X दे दिया है, बाकी कल्कुलेशन आपका है, कोश्चन में 11 हो गया इसी परकार, 12 का रहा है कि 12 को इस परकार दो भागों में भाजित करें, तो मैंने बोड़ा था, कि पहला भाग X होगा, तो अगला भाग क्या होगा, 12 minus X, कि उसके ब निकाल लेना है, ठीक है, नेक्स्ट का रहा है, दो करमागत प्राकेट संख्याओं के बर्गों का योग, फिर वही बात है, करमागत संख्याओं ते एक X होगा, एक X पलस वन होगा, फिर बर्ग है, तो दोनों का स्क्वार करके जोड़ देंगे, हम वहाँ संख्या निकाल इकाई अंको एक्स मालेंगे, अदहाई अंको बाई मालेंगे, ठीक है, तो उनके अंकों का फिर वही चीज है, गुरन फल 18 है, और संख्या में घटा पलर दिया जाए, बताए थे भी कुजर पहले, चलिए, पांदरा भी वही है आपका, अंस और हर वाला, तो अंस और हर का हम अगले पार्ट के वीडियो में कम्प्लीट करेंगे, तो आज का होंबर्क आपका हो गया, एकसरसाइज, 4.4 में, एक से ले करके, 15 तक कम्प्लीट कर देना है, ठीक है, एक इंपोर्टेंट नोटी से, आप लोग का आज, 22 मही का ये वीडियो बन रहा है, 22 मही को रातरी, 7 बचे आप लोग का, जो 10 विद्यार्थियों का आज, बालो जी में, पाचन तंतर से संबंधी, जो टेस्ट का लिस्ट बनाया गया है, उनसे आज टेस्ट होगा, ठीक है, और 23 मही का भी हमने 10 बच्चे का दे दिया है, फिर 24 मही के 10 बच्चे कौन टेस्ट तो उनका भी नाम हम, आज साम लिस्ट कर देंगे या कल लिस्ट कर देंगे, ठीक है, और ये आपका continue, आपका maths में, चलते रहेगा, उधर टेस्ट भी आपका चलते रहेगा, ठीक है, तो ये चीज़ें आप लोग को complete करना होगा, बाकी, जिस दिन आपका जूम एप से, जो कि समय सिमित है, कौन सा, लाइब है, आउन सेबन पीम, तो आज आप लोग साथ बजे, जिन जिन दस दस्ट का लिस्ट का नाम दिया गया है, वो लोग आएंगे, और सभी, जूम एप लाइब से विडियो कॉर्णिंग से, सभी से प्रस्म पूछा जाएगा, और उस जो को पाइब है, जिसम्स दूरा कर आख час का लाइब है, क्भाइब है, नहां हRIS प्रस्म एाबंगे दप्रस्म भारी से, सभी से, जिन रुछा और सो सो में प्रस्म एप सा नाम ईत्त, से.